सम्मानित अध्यक्ष महोदय, मान्य माताओं, बहनों, भाइयों एवं उपस्थित श्रोतृवृंद, मेरे वक्तव्य का विषय है प्रकृति। संपूर्ण जगत को, ब्रह्मांड को सृष्टि कहते हैं। इस जगत में जो भी आकारवान हैं वे सभी शरीर, पेड़ पौधे, पर्वत पहाड़ आदि बनाए गए हैं। इनका निर्माण हुआ है, सृजन किया गया है। यह सृजन ही सृष्टि है। तीन अनादि पदार्थ हैं, ईश्वर, जीव और प्रकृति। इन तीनों में जो प्रकृति पदार्थ है उस प्रकृति से सृष्टि का निर्माण होता है। यह प्रकृति अचेतन तत्व है, जड़ है। संपूर्ण विश्व का मूल उपादान कारण है। उपादान वह होता है जिसके बनाने से कुछ बने, अवस्थान्तर होकर कुछ बने भी और बिगड़े भी। उपसामीप्येन आसमंता दानम प्रत्याहरणम उपादानम। बनाने में दान, प्रत्याहरण जिसका अभिन्न हो, आवश्यक रूप से हो, उपादान कहा जाता है। निर्माण में तीन कारण होते हैं, निमित्त कारण, उपादान कारण और साधारण कारण। निमित्त कारण वह है जिसके बनाने से कुछ बने, ना बनाने से ना बने, स्वयं आप तो बने नहीं और दूसरों को प्रकारांतर से बना देवे। उपादान कारण वह होता है जिसके बिना कुछ न बन सके, अवस्थान्तर होकर कुछ बने भी और बिगड़े भी। साधारण कारण वह होता है जो बनाने में साधन होता है, वह साधारण निमित्त भी होता है। उपादान बनाने में अत्यंत आवश्यक होता है। रसोई में माँ के होने पर भी गेहूं के न होने पर रोटी नहीं बनेगी। कुम्हार बिना मिट्टी के घड़ा, सुराही आदि नहीं बना सकते। प्रकृति शब्द का अर्थ है प्रकर्षेण क्रियते सर्वं विश्वं जगद्वा अनया इति प्रकृतिः, अर्थात जिस मूल तत्व के द्वारा संपूर्ण जगत का भली प्रकार से निर्माण किया जाता है वह प्रकृति है। प्रकृति शब्द मूल तत्व के अर्थ को प्रकट करता है। प्रकृति परमाणु रूप है। प्रकृति के इन परमाणुओं से ही स्थूल जगत बनता है। परमाणु उसे कहते हैं जो काटने योग्य नहीं होता, सबसे छोटा होता है, उससे छोटा कुछ नहीं होता। प्रकृति के इन परमाणुओं से ही अणु इत्यादि बनते हैं जिनसे स्थूल जगत का निर्माण होता है। परमाणुओं से अणु आदि का जो बनना है, जिसका निर्देश महर्षि दयानंद सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश के अष्टम समुल्लास में किया है। महर्षि दयानंद की पंक्तियां हैं। साठ परमाणुओं के मिले हुए का नाम अणु, दो अणुओं का एक द्वणुक जो कि स्थूल वायु है, तीन द्वणुक बराबर छह अणु का अग्नि, चार द्वणुक बराबर आठ अणु का जल, पांच द्वणुक बराबर दस अणु की पृथ्वी, अर्थात तीन द्वणुक बराबर छह अणु का त्रसरेणु और उसका दूना होने पर पृथ्वी आदि दृश्य पदार्थ होते हैं। मान्य श्रोतृवृंद, आप सोच रहे होंगे कि सृष्टि निर्माण के विषय को क्यों बताया जा रहा है। मैं निवेदन करना चाहती हूँ, महर्षि दयानंद का मानना है कि जब तक मनुष्य सृष्टि को यथावत नहीं जानता तब तक उसे यथावत ज्ञान प्राप्त नहीं होता। प्रकृति का स्वरूप क्या है, उस प्रकृति से सृष्टि कैसे होती है, सृष्टि बनाने वाले पदार्थ कौन-कौन से हैं, इसका निर्देश करते हुए सांख्य दर्शनकार महर्षि कपिल कहते हैं, सत्वरजस्तमसाम साम्यावस्था प्रकृति ही प्रकृतेर्महान महतो अहंकारः अहंकारात् पंचतन्मात्राण्युभयमिन्द्रियं तन्मात्रेभ्यः स्थूलभूतानि पुरुषः इति पंचविंशतिर्गणः।
अर्थात सत्व, रजस, तम, इन तीनों गुणों की सम अवस्था को प्रकृति कहते हैं। प्रकृति से महतत्व, महतत्व से अहंकार, अहंकार से पंचतन मात्राएँ, दोनों प्रकार के इंद्रियाँ, पंचतन मात्राओं से स्थूलभूत उत्पन्न हुए यह पुरुष 25 पदार्थों का समुदाय है। सांख्य दर्शन के सूत्र का भाव है 25 पदार्थ हैं। प्रकृति सृष्टि का मूल रूप है। इस सूक्ष्म प्रकृति से प्रथम स्थूल रूप महत बनता है, तथा अन्य और भी अहंकार आदि रूप बनते चले जाते हैं, उनसे ही सृष्टि बनती है। पच्चीसवां पुरुष तत्व, जिसके ईश्वर और जीव दो अर्थ हैं, जो ना तो किसी का कारण है न किसी का कार्य। सृष्टि उत्पत्ति का प्रकार महर्षि दयानंद सरस्वती ने इस प्रकार निर्दिष्ट किया है। नित्यायाः सत्वरजस्तमसां साम्यावस्थायाः प्रकृतेरुत्पन्नानां परम सूक्ष्माणां पृथक पृथक वर्तमानानां तत्व परमाणूनां प्रथमः संयोगारंभः संयोग विशेषादवस्थान्तरस्य स्थूलाकार प्राप्तिः सृष्टिरुच्यते। महर्षि के वचन का भाव है अनादि, नित्य, सत्व, रजस, तम इन तीनों गुणों की साम्य एक अवस्था रूप प्रकृति से उत्पन्न परम सूक्ष्म पृथक पृथक विद्यमान तत्व परमाणुओं के प्रथम जो संयोग का आरंभ है तथा पुनः संयोग विशेष से अवस्थांतर अर्थात दूसरी क्रमिक सूक्ष्म से स्थूल, स्थूल से स्थूलाकारों की प्राप्ति है, विचित्र रूप बना है, वही सृष्टि कहलाती है।
सभा की आयोजिका विदुषी बहन से एक निवेदन है, क्या मैं भी इस विषय पर अपने विचार रख सकती हूँ? मैं, मैं झारखंड से आई हूँ। संप्रति मेरे अनुसंधान का विषय प्रकृति है।
क्यों नहीं, अवश्य कीजिए। झारखंड विश्वविद्यालय से आई हुई प्रोफेसर महोदया मिश्र का मान्य करते हुए मैं उन्हें सहर्ष दर्शन गोष्ठी का प्रतिभागी रूप में स्वीकृति देती हूँ। वे आएँ और प्रकृति विषय पर उत्तम चर्चा करें।
पूज्य माताओं, पूज्य विद्वज्जन, पूज्य श्रोतृवृंद, सृष्टि का प्रवाह अनादि है, नदी के प्रवाह के समान है। पुनरपि जब सृष्टि होती है तब प्रलय की अवस्था से ही होती है। प्रलय की अवस्था का निरूपण करते हुए ऋग्वेद में कहा है, तमासि तमसा गूढ़मग्रे प्रकेतम सलिलम सर्वमायदम। मंत्रार्थ को स्पष्ट करते हुए दुर्गाचार्य कहते हैं, तमेव खलु इदमग्रासीत तस्मिन् तमसि क्षेत्रज्ञेव प्रथमोऽध्यवर्तत। अर्थात प्रलय अवस्था से जब सृष्टि प्रारंभ होती है उस समय तमः अर्थात अंधकार ही अंधकार होता है। अंधकार में स्थिति में उस समय क्षेत्रज्ञ अर्थात परम पुरुष सर्वोपरि होता है। जीव भी परम पुरुष के आश्रित होते हैं। सृष्टि से पूर्व प्रलय की जो अवस्था होती है वह सलील कही जाती है। प्रकृति के कणों को परमाणु कहते हैं। परमाणु अत्यंत सूक्ष्म है, परस्पर संबद्ध है, वे सलील रूप होते हैं। सलील अर्थात तरल पदार्थ तीन गुणों से युक्त तराजू की त्रिलड़ी के समान है। भार तोलने के तराजू में प्रत्येक पलड़े में तीन तीन डोरियाँ होती है, तीनों ही बोझ पड़ने पर गिरती नहीं है। प्रकृति की त्रिलड़ी सत्व, रजस, तमस है। सत्व धन शक्ति, रजस ऋण शक्ति और तमस शून्य शक्ति है। प्रकृति के परमाणु में जो उपादान तत्व आवश्यक रूप से ग्रहणीय तत्व है वह सत्व रजस तमस से युक्त होता है। ये तीनों शक्तियां परमाणु में निहित होती है। यही प्रकृति की साम्यावस्था है। अंग्रेजी में साम्यावस्था को बैलेंस स्टेट कहा जाता है। यह अवस्था प्रकृति की मूल अवस्था है।
साम्यावस्था से ही सृष्टि उत्पत्ति का क्रम प्रारंभ होता है। मनुस्मृति आदि शास्त्रों का कथन है, प्रकृति अप्रतर्क्य है, अविज्ञेय है, प्रसुप्त जैसी है। वेदांती अप्रतर्क्य पद का भिन्न अर्थ समझकर अनिर्वचनीय करते हैं, जो ठीक नहीं है। साम्यावस्था रूप प्रकृति से सृष्टि बनाने का प्रतिपादन महाभारत आदि ग्रंथों में भी हुआ है। यथा दीपादन्यथा दीपाः प्रवर्तन्ते सहस्रशः, प्रकृति ही सूयते तद्वत् अनंत्यान्न पचीयते। अर्थात एक दीपक से जैसे हजारों दीपक प्रज्वलित होते हैं, वैसे ही प्रकृति अनंत लोकों को उत्पन्न करती है। प्रकृति के अनंत होने से वह क्षीण नहीं होती। बंधुजन, सत्व, रजस, तमस की साम्यावस्था की संज्ञा प्रकृति की गई है। जब तीनों सत्व आदि गुण साम्यावस्था में होते हैं तब प्रलय की अवस्था होती है। सत्व आदि गुणों की साम्यता को समझने के लिए किंचित तिल आदि पदार्थों पर दृष्टिपात करें। तिलों में जैसे तेल, दूध में जैसे घृत विद्यमान रहता है, उसी प्रकार तम और सत्व में रजः अव्यक्त रूप से विद्यमान रहता है। ईश्वर प्रकृति की उस स्थिति में क्षोभ को उत्पन्न कर रजः को प्रकट करता है। वह रजस ईश्वर से अधिष्ठित होकर वैषम्य अवस्था को प्राप्त प्रकृति से, या यूं कहे साम्यावस्था से प्रकृति के विपरीत होने पर सृष्टि को उत्पन्न करता है। मूल कारण प्रकृति का प्रत्यक्ष नहीं होता। वैशेषिक दर्शन में कहा है महत्यनेक द्रव्यत्वात् रूपाचोपलब्धि, अर्थात महत् परिमाण वाले द्रव्य आरभ्यता तथा रूप के होने से महत् का प्रत्यक्ष होता है। तात्पर्य हुआ, जिस पदार्थ में महत् परिमाण है, जो अनेक द्रव्यों से बना है, उद्भूत रूप वाला है, उसका प्रत्यक्ष होता है। मूल कारण प्रकृति निर्वय है, उससे अनेक द्रव्य नहीं बनते, निर्माण महत् से होता है, अतः प्रकृति का प्रत्यक्ष नहीं होता, प्रत्यक्ष निर्मित वस्तु का होता है। इस प्रकृति के तमा, स्वधा, अजा, अव्यक्त प्रधान आदि नाम आए हैं। इन नामों में प्रधान शब्द जगत की प्रलय अवस्था का द्योतक है। प्रधान शब्द का अर्थ है प्रकर्षेण धीयते अंतर्लीयते सर्वं जगत यस्मिन, अर्थात जिस अवस्था में संपूर्ण जगत भली प्रकार लीन हो जाता है वह प्रधान कहा जाता है। इस प्रकार प्रधान शब्द प्रकृति की प्रलय अवस्था का द्योतक है। द्वा सुपर्णा सयुजा सखाया समानम वृक्षम परिषस्व जाते। ऋग्वेद के इस मंत्र में प्रकृति को वृक्ष की संज्ञा दी गई है। मंत्र का भाव है प्रकृति वृक्ष की भांति काट छांट कर पदार्थ निर्माण करती है। इस प्रकृति वृक्ष पर दो पालन करने वाले अनादिकाल से मित्र साथ साथ रहने वाले आत्म तत्व स्थित है। एक प्रकृति का भोग करता है, दूसरा भोग न करता हुआ दृष्टा बनकर सभी को देखता है। यह हुआ प्रकृति का पूर्ण परिचय।
जी, झारखंड से आई हुई सम्मान्य महोदया ने हमें बताया कि प्रलय की अवस्था से ही सृष्टि होती है और प्रलय की अवस्था साम्यावस्था ही है। अनेक शास्त्रों के प्रमाणों से सिद्ध किया कि साम्यावस्था ही सृष्टि उत्पत्ति का क्रम है। इसी क्रम की निरंतरता को बढ़ाते हुए तिब्बत विश्वविद्यालय के प्रोफेसर हिमांशु पांडेय महत् विषय की चर्चा हमारे मध्य रखेंगे। प्रोफेसर हिमांशु पांडे।
तालियों द्वारा उत्साहवर्धन कीजिए।
पूज्य माताओं, मान्य श्रोतृवृंद एवं मंचस्थ सभी विद्वज्जन, सांख्य दर्शन उक्त 25 पदार्थों में द्वितीय पदार्थ है महत। अंतर्मुख प्रकृति में ईश्वर की प्रेरणा से जब क्षोभ उत्पन्न होता है तब प्रकृति के परमाणुओं में परस्पर आकर्षण विकर्षण होने लगता है एवं परमाणुओं के संयोग कॉम्बिनेशंस बनने लगते हैं। तब जो प्रथम संयोग से बनता है वह महत कहा जाता है। यह महत प्रकृति से उत्पन्न हुआ है। सांख्य दर्शन में कहा है, सत्व रजस तमसाम साम्यावस्था प्रकृति ही प्रकृतिर महान। सत्व रजस तमस की साम्यावस्था प्रकृति कही जाती है। प्रकृति से महान उत्पन्न होता है। महत का स्वरूप बताते हुए महर्षि दयानंद कहते हैं, जब सृष्टि का समय आता है तब परमात्मा परम सूक्ष्म पदार्थों को इकट्ठा करता है। उसकी प्रथम अवस्था में जो परम सूक्ष्म प्रकृति रूप कारण से कुछ स्थूल होता है उसका नाम महतत्व होता है। महर्षि के वचन से स्पष्ट है, साम्यावस्था में जो प्रकृति है वह परम सूक्ष्म है। उस परम सूक्ष्म का स्थूल स्वरूप कुछ निर्णय योग्य, जानने योग्य, सामर्थ्य वाला होता है, वह महत कहा जाता है। यह महत प्रकृति से उत्पन्न हुआ है। महत का स्वरूप निर्दिष्ट करते हुए कहा है, महान वही बुद्धि लक्षण, अर्थात महान बुद्धि के चिन्ह वाला है। जो महान महत है उसी का नाम बुद्धि है। बुद्धि शब्द बुध अवगमने धातु का तिन्नंत रूप है। बुद्धि महत का पर्यायवाची है। इस बुद्धि शब्द से स्पष्ट होता है प्रकृति की महत वह रूप है जो पहले व्यक्त नहीं था, अब व्यक्त चिन्हित होने वाला स्वरूप प्रकृति का बना। कारण प्रकृति का महत यह विकार रूप है। कारण प्रकृति से परमात्मा ने अपने ईक्षण द्वारा परमाणुओं के संयोग से जो प्रथम रूप बनाया वह महतत्व है। यह महत यह महतनामा निर्मित विकार उस सामर्थ्य का द्योतक है जो कार्य होता हुआ अग्रिम सृष्टि का कारण बनेगा। महत कारण साम्यावस्था वाली प्रकृति का व्यक्त रूप है। यह व्यक्त महत अव्यक्त प्रधान प्रकृति से उत्पन्न होता है, जो बुद्धि शब्द से भी कहा जाता है। चरक संहिता में कहा है, जायते बुद्धि ख्यक्तात्, अर्थात बुद्धि महत प्रकृति से उत्पन्न होता है। प्रकृति से बने इस महातत्व के शास्त्रों में अनेक नाम निर्दिष्ट है। अनेक नामों को स्पष्ट करते हुए महाभारत में कहा है, महादित्युक्तम बुद्धि रीति चा सत्ता स्मृति धृति मेधा व्यवसाय समाधि प्राप्ति इत्येवमादीनि व्यक्त पर्याय नामानि वदन्ते वमाह। जिसका नाम महत है उसे ही बुद्धि कहते हैं। सत्ता, स्मृति, धृति, मेधा, व्यवसाय, समाधि प्राप्ति, ये सब व्यक्ति के पर्याय नाम है। ऐसा कहा जाता है। प्रकृति से उत्पन्न जो महत है, अर्थात कारण प्रकृति के जो द्वितीय स्थिति महत रूप है, उससे सृष्टि होती है। जैसा कि कहा है, महासु सृष्टिम कुरुते नोद्यमाना शिश्रिक्षया, महान सृष्टिम विकुरुते चोद्यमाना शिश्रिक्षया। अर्थात निर्माण के क्षण से प्रेरित महान सृष्टि को बनाता है। सांख्य दर्शन में महातत्वों का स्वरूप निर्दिष्ट करते हुए कहा है, अध्यवसायो बुद्धि ही, अर्थात निश्चयात्मक व्यापार का नाम बुद्धि महातत्व है। निश्चय कराने वाला जो व्यापार है उसकी प्रकृति से उत्पत्ति हुई है, जो आगे इंद्रियादि के इस बुद्धि तत्व के अन्य कार्य भी बताए गए हैं। महत को बुद्धि संज्ञा क्यों दी गई? क्योंकि महत में सत्व गुण अधिक होता है, रजस तमस अव्यक्तावस्था में रहते हैं। बुद्धि का कार्य निश्चय करना, निर्णय लेना होता है। किसी भी वस्तु का ज्ञान होने पर ज्ञाता को क्या करना चाहिए, इसका निर्णय बुद्धि करती है। महत रूप बुद्धि जो कारण प्रकृति से उत्पन्न होती है वह एक नहीं अनेक है, क्योंकि ज्ञाता अनेक है। प्रत्येक ज्ञाता की पृथक पृथक बुद्धि होती है। इस प्रकार कारण प्रकृति से प्रत्येक ज्ञाता की बुद्धि उत्पन्न होती है। बुद्धि उत्पन्न होने का तात्पर्य किसी नितांत नवीन वस्तु का उत्पन्न होना नहीं है, अपितु प्रलयावस्था में पूर्ण सृष्टि की अनेक बुद्धियां अव्यक्ता स्थिति में अवस्थित होती है, वे पुनः सृष्टि होने पर प्रकट होती है। निर्णय।
विश्वविद्यालय की प्रोफेसर सुदेशा गौड़ अहंकार विषय के स्पष्टीकरण हेतु प्रस्तुत हैं। वे आएं और अपने विचार रखें।
माननीय अध्यक्ष, दूर दूर से पधारे श्रोतृवृंद, क्रमिक सृष्टि का पदार्थ अहंकार है। यह महत बुद्धि तत्व से उत्पन्न पदार्थ है। सांख्य दर्शन में कहा है महतो अहंकार, अर्थात महत से अहंकार उत्पन्न होता है। पदार्थ संख्या की दृष्टि से अहंकार तृतीय पदार्थ है। उत्पत्ति क्रम की दृष्टिया द्वितीय सृष्टि है। अहंकार प्रकृति का तृतीय रूप है, तृतीय स्थिति है। आधुनिक भाषा में अहंकार को एटॉमिक पार्टिकल कहा जाता है। महत से उत्पन्न परमाणु समूहों को अहंकार कहते हैं। अहंकार का अर्थ है अभिमान, अर्थात किसी वस्तु के ज्ञान को अपने से संबद्ध करके देखना। अहंकार के मुख्यतया तीन प्रकार होते हैं, रजोगुण प्रधान, सत्वगुण प्रधान, तमोगुण प्रधान अहंकार। महत से बनने वाले परमाणु समूह में जब सत्वगुण प्रधान होता है, वह सत्वगुण प्रधान अहंकार कहा जाता है। महत से बनने वाले परमाणु समूह में जब तमस गुण प्रधान होता है, वह तमोगुण प्रधान अहंकार कहलाता है। महत से बनने वाले परमाणु समूह में जब रजस गुण प्रधान होता है, उसे रजोगुण प्रधान अहंकार कहते हैं। सत्वगुण प्रधान, तमोगुण प्रधान एवं रजोगुण प्रधान अहंकार, ये क्रमशः वैकारिक अहंकार, तेजस अहंकार एवं भूतादि अहंकार भी कहे जाते हैं। यथा सात्विको राजसश्चैव तामसश्च त्रिधात्मकः, त्रिविधो अयमहंकारो महतत्वाद जायत।
तामसो सावहंकारो भूतादिरिति संजितः। महत के अनंतर उत्पत्ति का जो क्रम आगे बढ़ रहा है, उस क्रम प्राप्त स्थिति का नाम कपिल महर्षि ने अहंकार दिया है। वेद में उस स्थिति का या मूल कारण प्रकृति की बनी तृतीय स्थिति का नाम आपह निर्दिष्ट किया है। प्रकृति में जब क्षोभ होता है, साम्यावस्था भंग होती है, अंतर्मुखी स्थिति से प्रकृति बहिर्मुख होती है, तब आकर्षण विकर्षण होते हैं। प्रकृति के परमाणुओं में संयोग कॉम्बिनेशंस बनते हैं, उस संयोग का अहंकार तृतीय रूप है, तृतीय स्थिति है। प्रकृति के तृतीय रूप अहंकार तत्व का निर्देशक मंत्र है, अदर्शी गातुरुरवे वरीयसी पंथा ऋतस्य समयस्त रश्मिभिः चक्षुर्भगस्य रश्मिभिः द्युक्षं मित्रस्य साधनमर्यमणे वरुणस्य च अथा दधाते बृहदुक्थ्यं वय उपस्तुत्यं बृहद्वयः। मंत्र का भाव है ऋतस्य अनादि प्राकृतिक नियमों का पालन करती हुई असाम्यावस्था वाली प्रकृति में प्रकृति के त्रिगुणों का बहिर्मुख होने पर आंतरिक चमक उत्पन्न होती है, अंदर वर्तमान शक्ति दिखाई देने लगती है, जिस चमक को सत्व गुण प्रधान वैकारिक अहंकार, तमोगुण प्रधान भूतादि अहंकार एवं रजोगुण प्रधान तेजस अहंकार नामों से जानते हैं व मानते हैं। इस मंत्र में मित्र, वरुण, अर्यमा नाम आए हैं। ये नाम तीनों अहंकारों के द्योतक है। मित्र तेजस अहंकार जिसमें रजोगुण प्रधान है, वरुण वैकारिक अहंकार का प्रतिपादक है जिसमें सत्वगुण प्रधान है, और अर्यमा भूतादि अहंकार जिसमें रजोगुण प्रधान है का प्रतिपादक है। अंग्रेजी में मित्र इलेक्ट्रॉन कहा जाता है, वरुण प्रोटॉन एवं अर्यमा न्यूट्रॉन कहा जाता है। सूक्ष्म प्रकृति का कुछ स्थूल रूप महतत्व होता है, अहंकार महतत्व से उत्पन्न होता है। उस अहंकार का रूप निर्दिष्ट करते हुए महर्षि दयानंद लिखते हैं, और जो उससे कुछ स्थूल होता है उसका नाम अहंकार होता है। अहंकार का जैसे अभिमान अर्थ है, वैसे अन्य नाम भी लोक में प्रसिद्ध है, यथा ईर्ष्या कामः क्रोधः लोभो एतानि अहंकार पर्याय नामानि भवन्ति एव माह। अहंकार के काम व अभिमान अर्थ उत्पत्ति के निदर्शक है, ईर्ष्या क्रोध आदि प्रगति प्रसृति निरोध के द्योतक है। प्रलयावस्था में महत से उत्पन्न अहंकार को महत ही ग्रस लेता है, अहंकार उसमें ही समा जाता है। कहा गया है, आकाशावरणं यच्च भूतादिर्ग्रसते तु तत् भूतादिं ग्रसते चापि महान वै बुद्धि लक्षणः। श्रोतृवृंद, इस प्रकार अहंकार मूल प्रकृति का तृतीय रूप है। यह जैसे महत का कार्य है वह सृष्टि का कारण है, उसका स्पष्ट प्रतीत होता हुआ रूप है। इत्युंशम।
अहंकार क्या है? मूल प्रकृति का परिणाम। और हेतु हमारे मध्य चंडीगढ़ विश्वविद्यालय से पधारे हैं ज्ञान प्रकाश राणे।
विद्वत वरेण्य अध्यक्ष महोदय, पूज्य माताओं एवं बंधुजन, मेरे वक्तव्य का विषय है तन्मात्राएं। सांख्य निर्दिष्ट कारण मूल प्रकृति से प्रथम उत्पत्ति महत की हुई, महत से द्वितीय उत्पत्ति अहंकार की होती है तथा अहंकार से उत्पत्ति होती है। अहंकार से उत्पन्न होने वाले क्रम का निर्देश करते हुए सांख्य दर्शन में कहा है, अहंकारात् पंच तन्मात्राण्युभयमिंद्रियम। कपिल महर्षि के कथन का तात्पर्य है, जो अहंकार, वैकारिक अहंकार, भूतादि अहंकार एवं तेजस अहंकार तीन प्रकार का है, उससे पंच तन्मात्राओं का समूह एवं ज्ञानेंद्रिया और कर्मेंद्रिया दोनों इंद्रियां उत्पन्न होती हैं। अहंकार से भूतादि उत्पत्ति का कथन करते हुए महाभारत में कहा है, भूत सर्गम अहंकारात तृतीयं विद्धि पार्थिव, अर्थात हे राजन, अहंकार से उत्पन्न भूत सर्ग को तृतीय अहंकार जानो। अन्यत्र भी कहा, मनसस्तु समुद्भूता महाभूता नराधिप। यहाँ मन शब्द अहंकार के लिए आया है। तात्पर्य हुआ, हे नराधिप, मनस अहंकार से महाभूत उत्पन्न हुए हैं। प्रकृति से उत्पन्न होने वाला निर्माण अपनी प्रक्रिया में है। प्रकृति से निर्मित महत महान बुद्धि तत्व की स्थिति बनी, अर्थात बोधगम्य प्रकृति की स्थिति हुई। वह प्रकृति का महद रूप द्वितीय रूप है, तृतीय रूप अहंकार है। प्रकृति का यह तृतीय रूप अहंकार पूर्व की अपेक्षा और स्थूल सत्तात्मक रूप है। प्रकृति के तृतीय रूप अहंकार से तन्मात्राएं बनती हैं एवं ज्ञानवाहक और कार्यवाहक इंद्रियां बनती हैं। अहंकार से तन्मात्राओं व इंद्रियों की उत्पत्ति का कथन करते हुए महर्षि दयानंद लिखते हैं, और अहंकार से भिन्न भिन्न पांच सूक्ष्म भूत अर्थात तन्मात्राएं श्रोत्र, त्वचा, नेत्र, जिह्वा, घ्राण, पांच ज्ञानेंद्रियां, वाक, हस्त, पाद, उपस्थ और गुदा, ये पांच कर्मेंद्रियां और ग्यारहवां मन कुछ स्थूल उत्पन्न होता है। महर्षि दयानंद की इन पंक्तियों से सुस्पष्ट हुआ कि मूल प्रकृति का प्रथम स्थूल रूप महत हुआ, द्वितीय स्थूल रूप अहंकार हुआ, तृतीय तन्मात्रा एवं इंद्रिय रूप स्थूल रूप हुआ। यह जो मूल प्रकृति का महत आदि रूप में स्थूल आदि रूप बताया जा रहा, वह दृष्टिगोचर होने वाले पदार्थ नहीं है। पुनः पंच तन्मात्राओं से जिन स्थूल पदार्थों की उत्पत्ति होगी, वे स्थूल पदार्थ आंखों से देखे जाते हैं। मूल प्रकृति की साम्यावस्था से जो महान उत्पन्न हुआ, महान से अहंकार, अहंकार से तन्मात्राएं उत्पन्न हो रही हैं। तन्मात्राओं के इस निर्माण का तात्पर्य है कि प्रकृति के सूक्ष्म कण पदार्थ बड़े-बड़े कणों में बढ़ने लगते हैं। वे कण कई शक्तियों से संयुक्त होते हैं। वे शक्तियां कणों में उत्पन्न हुई गति से उत्पन्न होती हैं। ये उत्पन्न होती हुई शक्तियां ही तन्मात्राएं कही जाती हैं। ये शक्तियां शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध कही जाती हैं। ये तन्मात्राएं सूक्ष्म भूत हैं। आकाश, वायु आदि पदार्थों की गुणभूत हैं। तन्मात्राएं जब महाभूत, आकाश, वायु आदि से संयुक्त होती हैं, तब उनका पृथक स्वतंत्र अस्तित्व नहीं रह जाता।
आकाश, वायु आदि नामों से ही पहचानी जाती हैं। तन्मात्राएं रस रूप हैं। जब प्रलय होता है उस अवस्था में कि तन्मात्राएं भी नष्ट हो जाती हैं। वचन है, अपामस्ति गुणो यस्तु ज्योतिषे लीयते रसः नश्यन्त्यापस्तदा तच्च रसतन्मात्रा संक्षयात्। अर्थात प्रलय अवस्था में आपों का गुण जो रस है वह ज्योति तेज में लीन हो जाता है। रसतन मात्रा के नष्ट हो जाने से आपा नष्ट हो जाते हैं। इस प्रकार तन्मात्राओं का यह शाब्दिक परिचय है। ओम शांति।
स्पष्टता समझाने हेतु उत्तर प्रदेश के लखनऊ विश्वविद्यालय के महंत हमारे मध्य पधार रहे हैं और अपने विषय का वे बहुत सुंदर रूप से स्पष्टीकरण करें।
हुए समस्त श्रोतृवृंद, प्रिय भाइयों एवं बहनों तथा निर्णायक गण, अहंकार विश्लेषण में आप सबने सुना अहंकार तीन प्रकार का है। सत्वगुण प्रधान वैकारिक अहंकार, तमोगुण प्रधान भूतादि अहंकार, रजोगुण प्रधान तेजस अहंकार। इन तीनों अहंकारों में से मात्र सात्विक तथा तामसिक अहंकार से आगे के उत्पत्ति रूप परिणाम होते हैं। सतोगुण प्रधान सात्विक अर्थ वैकारिक अहंकार से ग्यारह तत्व अर्थात पांच ज्ञानेन्द्रियां, पांच कर्मेंद्रियां व मन उत्पन्न होते हैं। तमोगुण प्रधान तामसिक अर्थात भूतादि अहंकार से पांच तन्मात्राएं उत्पन्न होती है। उन पांच तन्मात्राओं के शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध ये नाम है। ये शब्द आदि तन्मात्राएं भूतों के सूक्ष्म रूप है। रजोगुण प्रधान राजसिक अर्थात वैकारिक अहंकार से पृथकता उत्पत्ति नहीं होती। यह अन्य दोनों प्रकार के उत्पन्न परिणामों में सहायक होता है। इन तन्मात्राओं में इंद्रियों के विषय होने की योग्यता नहीं होती। ये चक्षुरादि इंद्रियों के विषय नहीं बनते। ये अतीन्द्रिय है, इनका प्रत्यक्ष योगी जन ही कर पाते हैं। भूतादि अहंकार से तन्मात्राओं की उत्पत्ति होती है। भूतादि अहंकार से सर्वप्रथम शब्द तन्मात्रा की उत्पत्ति होती है। शब्द तन्मात्रा से स्पर्श तन्मात्रा की उत्पत्ति होती है। स्पर्श तन्मात्रा से रूप तन्मात्रा की उत्पत्ति होती है। रूप तन्मात्रा से गंध तन्मात्रा की उत्पत्ति होती है। इन शब्दादि तन्मात्राओं को उत्पत्तिकारों ने सीधे भूतादि अहंकार से शब्द तन्मात्रा की उत्पत्ति होती है। स्थूलभूत परमाणु, शब्द, स्पर्श तन्मात्राएं भी उत्पत्ति का कारण है। शब्द, स्पर्श तन्मात्राओं से स्थूल भूतों के परमाणुओं की उत्पत्ति होती है। यह उत्पत्ति क्रम भी जानना आवश्यक है, जो इस प्रकार है। सर्वप्रथम शब्द तन्मात्रा से आकाश परमाणु की उत्पत्ति होती है। शब्द एवं स्पर्श तन्मात्रा से वायु परमाणु की उत्पत्ति होती है। शब्द, स्पर्श एवं रूप तन्मात्रा से तेजस परमाणु की उत्पत्ति होती है। शब्द, स्पर्श रूप एवं रस तन्मात्रा से अप जल परमाणु की उत्पत्ति होती है। शब्द, स्पर्श, रूप, रस एवं गंध तन्मात्रा से पृथ्वी परमाणु की उत्पत्ति होती है। शब्द आदि की पदार्थ संख्या पंच तन्मात्राओं में शब्द चौथा पदार्थ है, पंच तन्मात्राओं में स्पर्श पांचवा पदार्थ है, पंच तन्मात्राओं में रूप छठा पदार्थ है, पंच तन्मात्राओं में रस सातवां पदार्थ है, पंच तन्मात्राओं में गंध आठवां पदार्थ है। ये शब्द आदि तन्मात्राएं सूक्ष्मभूत कहे जाते हैं क्योंकि इनका स्वरूप स्थूल पदार्थों की भांति दृष्टिगोचर नहीं होता। इन सूक्ष्मों की ज्ञान जिस पदार्थ में से होते हैं उस पदार्थ उसके सामर्थ्य से होता है। तन्मात्राओं से उत्पन्न स्थूल भूतों का प्रत्यक्ष होता है जिनका परिचयन आगे होगा। प्रसंगतः यह भी स्पष्ट कर रही हूँ कि अहंकार तथा तन्मात्राएं अविशेष कही जाती है क्योंकि अहंकार और तन्मात्राओं से अन्य कार्य उत्पन्न नहीं होते। ग्यारह इंद्रियां स्थूलभूत शब्द स्पर्श तन्मात्राओं से उत्पन्न पांच स्थूलभूत आकाश वायु आदि विशेष कहे जाते हैं। शब्द एवं स्पर्श भी विशेष कहा जाता है। ग्यारह इंद्रियों स्थूल भूतों आकाश वायु आदि से अन्य कार्य उत्पन्न होते हैं, अतः इन्हें विशेष कहा जाता है। सूक्ष्म शरीर के अंतर्गत महत बुद्धि, अहंकार, ग्यारह इंद्रियां एवं शब्द स्पर्श आदि पांच तन्मात्राओं की गणना होती है। वायु के कार्य बुद्धि द्वारा किया जाता है। अठारह अवयव वाला सूक्ष्म शरीर स्थिर नहीं होता, चलायमान होता है, एक जन्म से दूसरे जन्म में जाने वाला होता है। यह सूक्ष्म शरीर तब तक नष्ट नहीं होता जब तक ज्ञान के द्वारा मोक्ष प्राप्त नहीं होता। इत्युंशम।
आगे इसी क्रम को अक्षुण्ण रखते हुए ग्यारह इंद्रियों की स्पष्ट विवेचना को अग्रिमा प्रतिभागिनी गुजरात के सोमनाथ विश्वविद्यालय की पंडिता महोदया हमारे समक्ष इंद्रिय विषय को सरल विषयों सरल रूप में रखेंगी।
गुरुजी, समस्त श्रोतृवृंद, गुरुकुल वासिनी मेरी सभी बहनों, शास्त्रों के अनुसार ग्यारह इंद्रियां हैं। यह एकादश इंद्रियगण, पांच ज्ञानवाहक, पांच कार्यवाहक एवं एक मन का इंद्रिय समूह है। ज्ञानेन्द्रिय, कर्मेंद्रिय ये दस इंद्रियां बाह्य कही जाती हैं और मन आभ्यंतर इंद्रिय कहा जाता है। यह इंद्रिय समूह प्रकृति के कुछ स्थूल रूप जो अहंकार रूप है उससे उत्पन्न होता है। सांख्य दर्शन में कहा है अहंकारात उभयम इंद्रियम, अर्थात अहंकार से दो इंद्रियां उत्पन्न होती हैं। अभी आप सुन रहे थे अहंकार से शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, पंच तन्मात्राएं उत्पन्न होती हैं। अब मैंने आपको ज्ञात कराया अहंकार से एकादश इंद्रिय गणों की उत्पत्ति होती है। इंद्रिय गण की उत्पत्ति अहंकार से होती है। इसका निर्देश करते हुए महर्षि दयानंद लिखते हैं, और अहंकार से भिन्न भिन्न श्रोत्र, त्वचा, नेत्र, जिह्वा, घ्राण, पांच ज्ञानेन्द्रियां, वाक, हस्त, पाद, उपस्थ और गुदा, ये पांच कर्मेंद्रियां हैं और ग्यारहवां मन कुछ स्थूल उत्पन्न होता है। महर्षि के वचन से स्पष्ट है, पांच ज्ञानेन्द्रियों, पांच कर्मेंद्रियों एवं मन की उत्पत्ति अहंकार से हुई है। महाभारत के इस वचन में वायुर्ज्योतिरथाकाश मापोत पृथिवी तथा शब्द स्पर्शश्च रूपं च रसो गंधस्तथैव च एवं युगपदुत्पन्नं दशवर्गमसंशयम्। अर्थात वायु, अग्नि, आकाश, जल और पृथ्वी तथा शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध और इसी प्रकार दस वर्ग अर्थात दस इंद्रिय पदार्थों का वर्ग एक साथ उत्पन्न हुआ है। महाभारत के इस वचन में शब्द स्पर्श आदि पंच तन्मात्राओं तथा पांच ज्ञानेन्द्रियों, पांच कर्मेंद्रियों एवं दस इंद्रिय समूह की एक साथ उत्पत्ति का संकेत किया है। महाभारत के इस वचन में पंचादि तन्मात्राओं की उत्पत्ति के साथ पंचस्थूल भूतों की भी उत्पत्ति एक साथ हुई है, यह भी निर्देश किया है। तात्पर्य यह हुआ, अहंकार से जैसे ही पंच तन्मात्राओं एवं स्थूल भूतों की उत्पत्ति हो रही होती है, उसी समय उत्पन्न हो रही पंच तन्मात्राओं से वायु, अग्नि आदि स्थूल भूतों की भी उत्पत्ति हो रही होती है। अहंकार से पंच तन्मात्राओं एवं दस इंद्रिय समूह की एक साथ उत्पत्ति होती है, इसका प्रतिपादन अन्यत्र भी किया गया है। यथा अहंकारस्तु महतस् तस्मात् भूतानि चात्मना युगपत् संप्रवर्तन्ते भूतान्येवेन्द्रियाणि च। अर्थात उस महत से अहंकार उत्पन्न होता है, उसकी आत्मा से भूतों तन्मात्राओं की उत्पत्ति होती है। भूत तन्मात्राएं एवं इंद्रिय समकाल में एक साथ उत्पन्न होते हैं। समकाल में एक साथ उत्पन्न होने के कारण पांच ज्ञानेंद्रियों के साथ शब्द स्पर्श आदि तन्मात्राओं से उत्पन्न वायु अग्नि आदि श्रोत्रों का भूत त्वक आदि का संबंध होता है। प्राणी मात्र के श्रोत्र शब्द सुनते हैं, त्वक स्पर्श का अनुभव करती है, रसना रस का ज्ञान कराती है, नेत्र रूप देखते हैं, नासिका गंध ग्रहण करती है। ये जो महत्व से अहंकार, अहंकार से शब्द स्पर्श आदि पंच तन्मात्राओं व इंद्रियगण की सृष्टि है, वह इन चक्षुरादि इंद्रियों से गृहीत नहीं होते। ओम।
इसी क्रम को बढ़ाते हुए स्थूल भूतोत्पत्ति का सृष्टि निर्माण में क्या हेतु है, एतत् विषयक चर्चा कर्नाटक विश्वविद्यालय के पंडित महोदय वसुदेव गौड़ के द्वारा समझने को मिलेगी। प्रस्तुत है।
ज्ञान विज्ञान के पारखी विद्वज्जन, उपस्थित श्रोतृवृंद, अहंकार से उत्पन्न शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध तन्मात्राओं की उत्पत्ति के पश्चात आकाश, वायु आदि स्थूल पंच महाभूतों की उत्पत्ति होती है। स्थूल भूतों की उत्पत्ति का निर्देश करते हुए सांख्य दर्शनकार कपिल महर्षि कहते हैं, तन्मात्रेभ्यः स्थूल भूतानि।
अर्थात शब्द आदि पंच तन्मात्राओं से यथाक्रम शब्द से आकाश, स्पर्श से वायु, रूप से अग्नि, रस से जल, गंध से पृथ्वी, ये पंच स्थूल भूत उत्पन्न होते हैं। सांख्य दर्शन के पंचतन मात्राओं से स्थूल भूतों की उत्पत्ति के कथन द्वारा पंचतन मात्राओं एवं आकाश आदि स्थूल भूतों का कार्य कारण संबंध भी परिज्ञात हो रहा है। पंचतन मात्राओं एवं स्थूल भूतों के कार्य कारण संबंध निर्दिष्ट करते हुए स्वयं कपिल ऋषि कहते हैं, स्थूलात् पंचतन मात्रस्य, अर्थात स्थूल से पंचतन मात्राओं का ज्ञान होता है। तात्पर्य यह हुआ, जिन पदार्थों के गुणों का ज्ञान बाह्य इंद्रियों से होता है वे स्थूल कहते हैं। उन आकाश वायु आदि स्थूल भूतों से शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध पंचतन मात्रा सूक्ष्म कारणों का ज्ञान होता है। शब्द, स्पर्श आदि कारणों से आकाश वायु आदि स्थूल पंचमहाभूतों की उत्पत्ति हुई है। पंचतन मात्राओं के इस कार्य कारण संबंध को इस प्रकार समझा जा सकता है, वस्तु के कण पार्टिकल्स परस्पर जिस शक्ति से संबद्ध होते हैं उस शक्ति का ज्ञान स्थूल पदार्थों को देखकर होता है। उदाहरण के लिए जैसे लोहे के एक टुकड़े को रेती आदि से रगड़कर चूर्ण कर दिया जाए, उस चूर्ण को और अधिक पीसकर सूक्ष्म कर दिया जाए, वे सब सूक्ष्म कण चूर्ण से पूर्व लोहे के टुकड़े में संबद्ध थे। उस अवस्था इन सूक्ष्म कणों का जिस शक्ति से संबंध हो रहा था वह शक्ति तन्मात्रा कही जाती है। विज्ञान साइंस के ज्यादा यहाँ अनेक बैठे हैं। देखिए, जल जो स्थूल पदार्थ है उसकी एक बूंद गर्म होने पर वाष्प बन जाती है। वाष्प बनने पर वाष्प रूप जल की भी छोटी-छोटी बूंदें होती हैं। वाष्प बनने से पूर्व जल पदार्थ में वे इकट्ठी होती हैं। वाष्प में वे बूंदें पृथक-पृथक हो जाती है। उनको इकट्ठा करने वाली जो शक्ति है वह तन्मात्राएं हैं। जल जो स्थूल पदार्थ है उसमें विद्युत तरंग का जब संपर्क होता है जिससे दो वायवीय पदार्थ बनते हैं, पहला हाइड्रोजन, दूसरा ऑक्सीजन। जल का जो अणु है उसमें वायवीय कण बंधे होते हैं, उस बंधन की ही शक्ति तन्मात्रा कही जाती है। यह तन्मात्रा दूसरी प्रकार की तन्मात्रा है। जल के दो रूप हुए, एक वह जो वाष्प बना, वाष्प बनने से पूर्व जल की बूंदें इकट्ठी थी, संयुक्त थी, उस बंधन की तन्मात्रा भिन्न थी। जल का दूसरा रूप है जो विद्युत तरंग से संयुक्त किया गया, जिससे दो वायवीय पदार्थ बने, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। वायवीय कण बनने से पूर्व जल के अणु में वायवीय कण बंधे होते हैं, उस बंधन की जो कारण शक्ति है वह तन्मात्रा कही जाती है। यह तन्मात्रा दूसरी है। वाष्प से जल की बूंद, बूंदों को बांधने वाली तन्मात्रा से भिन्न है। इत्यंश।
नारायण व्यास विश्वविद्यालय की पंडिता महोदया हमारे मध्य उपस्थित हैं। उनके द्वारा हमें स्थूल भूतों का स्वरूप विस्तार से समझने को मिलेगा। वे आएं और यह सुंदर परिचय चर्चा अवश्य ही हमारे मध्य रखने का कष्ट करें।
हाँ, ठीक।
मंचासीन विद्वज्जन, उपस्थित श्रोतृवृंद एवं संस्कृतिनिष्ठ बंधुजन, शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, तन्मात्रा से स्थूलभूत, आकाश, वायु, तेज, जल, पृथ्वी, ये पांच स्थूलभूत उत्पन्न हुए। आकाश, वायु आदि पांच पदार्थों को भूत कहा जाता है, क्योंकि ये स्थायी नहीं होते, इनके रूप तापक्रम में बदल जाते हैं। इन भूतों की संख्या पांच है। वेद एवं वैदिक ग्रंथों में पंचभूतों के आकाश, वायु, तेज, जल, पृथ्वी ये नाम निर्दिष्ट है। आधुनिक विज्ञान अर्थात आंग्ल भाषा में इनके दूसरे नाम दिए गए हैं। यथा आकाश को एयर कहते हैं, वायु को गैसेस कहते हैं, तेज अग्नि को रेडियो एक्टिव कहते हैं, जल को फ्लूइड्स कहते हैं एवं पृथ्वी को सॉलिड्स कहते हैं। आकाश, वायु आदि ये पदार्थ विशेष हैं। पदार्थों की आकाश, वायु इत्यादि पांच अवस्थाएं हैं। वस्तुतः आकाश, वायु इत्यादि मरुतों की पांच प्रकार की अवस्थाएं हैं। मरुत विद्युत युक्त वायु को कहते हैं। विद्युन्मद्भिर्मरुतः ऋग्वेद के इस मंत्र द्वारा मरुत के स्वरूप को निर्दिष्ट किया है। विद्युत युक्त मरुत वायु के जो प्रकार बनते हैं उन्हीं प्रकारों के नाम आकाश, वायु, तेज, जल, पृथ्वी हैं। मरुतों की अवस्थाएं पृथ्वी पर स्थित तापक्रम के ऊपर निर्भर होती है। प्रायः पृथ्वी का तापक्रम बढ़ने पर मरुत पिघल जाते हैं। तद्यथा आपने देखा है, बर्फ का तापक्रम शून्य डिग्री से ऊंचा करने पर जल बन जाता है। तापक्रम को बढ़ाने पर मोम पिघलकर तरल हो जाता है। गंधक आदि पदार्थ पिघलकर तरल हो जाते हैं। कुछ ऐसे पदार्थ हैं जो तरल होने से पूर्व विघटित हो जाते हैं, जैसे लकड़ी है, वह सामान्य तापक्रम में ठोस रहती है, किंतु ताप के कुछ बढ़ने पर विघटित हो जाती है। लकड़ी जलने लगती है। लकड़ी क्यों जलती है? क्योंकि लकड़ी हवा के ऑक्सीजन से मिलकर विघटित हो जाती है। पंचभूतों की अवस्थाएं मरुत्कणों की अवस्थाओं पर आधारित है। मरुत्कणों में एक गुण यह भी है कि ये अपने केंद्र बिंदु पर विकम्पित होते हैं। सब पदार्थों के कण मॉलिक्यूल पार्टिकल्स, जिसे संक्षेप में मॉलिक्यूल्स कहते हैं, वे विकम्पित होते हैं। ये विकम्पित ही नहीं अपितु भू आकर्षण से परस्पर आकृष्ट भी होते हैं। भू आकर्षण को इस प्रकार समझ ले कि किसी पदार्थ के दो कण अर्थात मरुत्कण परस्पर शांतिपूर्वक आकृष्ट होते हैं। वह मरुत्कणों के आकर्षण पदार्थों के द्रव्यमान के गुणा के बराबर होता है, अन्यच्च उनके अंतर दूरी के प्रतिलेय के गुणा से कम होता है। इस प्रकार यदि मरुत्कणों में अंतर न्यून होता है तो वे दृढ़ता से परस्पर आकृष्ट होते हैं। उनका आकर्षण पदार्थों के द्रव्यमान के गुणा के बराबर होता है। इस कारण वे पदार्थ ठोस अवस्था कहलाई जाती है। ठोस अवस्था नामक पृथ्वी वे पदार्थ होते हैं जिनके मरुत्कणों में अंतर न्यून होता है। वे दृढ़ता से परस्पर आकृष्ट होते हैं। जो पदार्थ तरल होते हैं उनके मरुत्कण में अंतर अधिक होता है। वे दृढ़ता से आकृष्ट नहीं रहते, उनका आकर्षण ढीला सा हो जाता है, जिसके कारण वे तरल अवस्था को प्राप्त हो जाते हैं और अधिक तापक्रम के बढ़ने पर वे वायवीय अवस्था में बदल जाते हैं। यहाँ यह समझने योग्य है, वायवीय अवस्था में जो पदार्थ हैं उनके मरुताणु इतनी, उनमें इतनी अंतर दूरी बढ़ जाती है जिसके कारण उनका भू आकर्षण उनको परस्पर आकृष्ट नहीं होने देता, जिससे मरुत अणु स्वेच्छया उड़ने लगते हैं। मरुत अणुओं की पृथ्वी, वायु व जल की अवस्था में यह वस्तु स्थिति होती है। इन पंचभूतों में अग्नि और आकाश भूत भी है। उनमें स्थित अणुओं की स्थिति भू आकर्षण अथवा अणुओं का परस्पर संबंध मरुत्कणों से न होकर परिमंडल से होता है। अग्नि संबंधी भी परिमंडल होते हैं। आग्नेय रेडियो एक्टिव परिमंडल स्वतः विघटित होते हैं। इनमें स्थित मित्र इलेक्ट्रॉन वरुण प्रोटॉन बाहर को निकलकर बहते हैं। ये अपने में विद्युत आवेश रखते हैं। विद्युत आवेश रखने के कारण ये शक्ति कणों को बाहर फेंकने से आग्नेय अग्नि को उगलने वाले कहे जाते हैं। ये आग्नेय माने जाते हैं। आकाश संबंधी भी परिमंडल होते हैं। आकाशीय एथेरियल परिमंडल वे संयोग होते हैं जिनकी गति नहीं के बराबर होती है, जिससे ये अति सूक्ष्म दिखते हैं। ये किसी भी पार्थिव, जलीय, वायवीय पदार्थ के मरुत्कणों के मध्य में भी आ जाते हैं। ये पंच महाभूत आग्नेय, आकाशीय, पार्थिव, जलीय, वायवीय पदार्थ वे पृथ्वी आदि महाभूत नहीं हैं जो दृष्टिगोचर होते हैं। ये तन मात्रा के साथ उत्पन्न होने वाले पंच महाभूत है। इत्योंशम।
है दिल्ली के लाल बहादुर शास्त्री विश्वविद्यालय के प्रोफेसर सुधाकर मिश्र।
सुधीजन, माताओं, बहनों, श्रोतृवृंद, तन्मात्राओं से स्थूल भूतों की उत्पत्ति होती है। वे तन्मात्राएं कितनी हैं, इसका परिज्ञान मेरे से पूर्व जयपुर से पधारी बहन बता रही थी। उन्होंने बताया शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, ये पांच तन्मात्राएं हैं। इन पांच तन्मात्राओं से आकाश, वायु, जल, पृथ्वी, ये स्थूल भूत उत्पन्न हुए हैं। माननीय श्रोतृवृंद, स्थूल भूतों की उत्पत्ति में पांच तन्मात्राओं का किसका कितना योगदान है, किस पदार्थ की उत्पत्ति में किस तन्मात्रा कितना अंश है, यह जानना आवश्यक है। जैसे आपने सुना, शब्द तन्मात्रा से आकाश उत्पन्न होता है, स्पर्श तन्मात्रा से वायु, रूप तन्मात्रा से जल, गंध तन्मात्रा से पृथ्वी की रचना होती है। यह आकाश, वायु, अग्नि, जल व पृथ्वी की उत्पत्ति क्रम हुआ, जिनकी क्रमशः शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध से उत्पत्ति हुई। इस उत्पत्ति क्रम का कथन करते हुए सांख्य कारिका की व्याख्या में लिखा है, तत्र शब्द तन्मात्राद आकाशम, स्पर्श तन्मात्राद वायु, रूप तन्मात्रा तेजः, रस तन्मात्राद आपः, गंध तन्मात्रा पृथ्वी इत्यादि क्रमेण पूर्व पूर्वानुप्रवेशेनैक द्वित्रि चतुष्पंच गुणानि आकाशादि पृथ्वी पर्यन्तानि महाभूतानि इति सृष्टि क्रमः। इस कथन में तन्मात्राओं से पंचभूतों की उत्पत्ति एवं किस तन्मात्रा का किस भूत में कितना अंश है, इसका स्पष्टीकरण किया गया है। आकाश आदि की उत्पत्ति में डेढ़ अंश उत्पन्न करने वाली मुख्य तन्मात्रा का होता है, अष्टमांश अन्य तन्मात्राओं का होता है। जैसे आकाश की उत्पत्ति में डेढ़ अंश उत-, डेढ़ अंश अन्य तन्मात्रा का है, अष्टमांश अन्य तन्मात्राओं का होता है। इसे इस प्रकार समझें, आकाश आदि पंचमहाभूतों की उत्पत्ति में अपना अपना अधीश अर्थात चार भाग होते हैं। शेष चार भूतों के अष्टमांश मिलकर पंचीकरण प्रक्रिया बनती है। तात्पर्य हुआ, शब्द तन्मात्रा जैसे आकाश में है वैसे वायु जल तेज में भी है। अग्नि में रूप तन्मात्रा है, वह रूप तन्मात्रा जल तेज पृथ्वी आकाश में भी है। जल में रस तन्मात्रा है, वह रस तन्मात्रा आकाश वायु पृथ्वी तेज में भी है। पृथ्वी में मुख्य अंश गंध तन्मात्रा का है, वह गंध तन्मात्रा आकाश वायु जल में भी होती है। उपस्थित श्रोतृवृंद, आकाश आदि भूतों का सूक्ष्म भूत रूप भी होता है। जो मैंने अभी तन्मात्राओं का भाग निर्दिष्ट किया वह स्थूल भूतों का है, जिनसे कीट पतंग पशु पक्षी मानव आदि शरीर निर्मित होते हैं। स्थूल शरीर की रचना स्थूल भूतों से होती है। पांच तन्मात्राओं से स्थूल भूतों के निर्माण में किंचित भेद है। पंचीकरण की यह प्रक्रिया तत्व वैशादी में व्याख्यात है। वचन है, पार्थिवस्य परमाणु गंध तन्मात्र प्रधानेभ्य पंच तन्मात्रेभ्य उत्पत्ति एवं अप्यस्य परमाणु गंध तन्मात्र वर्जयितेभ्यो रस तन्मात्र प्रधानेभ्य चतुर्भ्य एवं तेजसस्य परमाणु गंधादि रस तन्मात्राहीनाभ्याम स्पर्श प्रधानाभ्याम स्पर्श तन्मात्राभ्याम एवं नावसस्य शब्द तन्मात्रा दैव कस्मा तदिदं निमित्तं भूत सूक्ष्माणां। संक्षेपतः पांच तन्मात्राओं से आकाश आदि भूतों की उत्पत्ति होती है। उस उत्पत्ति में शब्द तन्मात्रा से आकाश उत्पन्न होता है। वायु की उत्पत्ति स्पर्श व शब्द से होती है। अग्नि की उत्पत्ति शब्द स्पर्श रूप से होती है। तात्पर्य हुआ, आकाश की उत्पत्ति एक शब्द तन्मात्रा से होती है। वायु की उत्पत्ति स्पर्श शब्द दो तन्मात्रा से होती है। अग्नि की उत्पत्ति शब्द स्पर्श रूप रस चार तन्मात्राओं से होती है। पृथ्वी की उत्पत्ति शब्द स्पर्श रूप रस गंध पांच तन्मात्राओं से होती है। मैं समझती हूँ, मैं एक मेरे एक वक्तव्य से स्थूल एवं सूक्ष्म भूतों में विद्यमान तन्मात्राओं की व्यवस्था को आप समझ गए होंगे।
उत्तराखंड विश्वविद्यालय से उपस्थित है प्रोफेसर सिद्धांत त्रिवेदी।
अन्य विद्वज्जन, आचार्यगण एवं दूर दूर से पधारे हुए भाइयों बहनों, पूज्य माताओं, आप सभी सांख्य दर्शन निर्दिष्ट 25 तत्वों पर विचार सुन रहे हैं। उनमें 25वां तत्व पुरुष है। पुरुष तत्व के दो अर्थ हैं, जीवात्मा और परमात्मा। 25वां तत्व जीवात्मा किस प्रकार का है, उसे कैसे जाना जाए, उसकी क्या पहचान है, यह निर्दिष्ट करते हुए काठक संहिता में कहा है, ते पंचविंशम पुरुषे स्तोममुपयन्ति पुरुषस्तोमं दशहस्त्या अंगुलयो दशपद्या द्वौ बाहु द्वे सक्त्या आत्मा पंचविंशः। अर्थात वे 25वें स्तोम का अनुष्ठान करते हैं। जो पुरुष स्तोम है वह 10 हाथ की अंगुलियों, 10 पैर की अंगुलियों, 2 बाहु, 2 जंघा वाला है, अर्थात 24 अवयवों वाला है। 25वां स्वयं आत्मा है। भाइयों और बहनों, विषय गंभीर है, सोना किसी को नहीं है, ध्यान से सुनिए। मैं आपको काठक संहिता के माध्यम से जीवात्मा पुरुष का परिचय दे रही थी। जीवात्मा के स्वरूप में सांख्यकार कहते हैं, जड़व्यावृत्तो जड़म प्रकाशयति चिद्रूपः, अर्थात जीवात्मा चेतन है, जड़ से भिन्न है। चेतन जीवात्मा जड़ को प्रकाशित करता है। जीवात्मा चेतन है, कर्म करने में स्वतंत्र है, परंतु कर्मों के फल भोगने में परतंत्र है। जैसा कि सांख्य दर्शन में कहा है, चिदवसाना भुक्तिस तत्कर्मार्जितत्वात्, अर्थात भुक्ति चिद अवसाना, भोग चेतन पर्यंत होता है, तत्कर्मार्जितत्वात्, भोग के चेतनकृत कर्मों के द्वारा अर्जित होने से जीव कर्म करने वाला, भोगने वाला जीवात्मा अनेक है। सांख्य दर्शन का कथन है, जन्मादि व्यवस्थातः पुरुष बहुत्वम व्यवस्था तो नाना, अर्थात जन्म मरण सुख दुख आदि की व्यवस्था होने से जीवात्मा अनेक हैं। जीवात्मा के नित्यत्व को निर्दिष्ट करते हुए कठोपनिषद में कहा है, न जायते म्रियते वा विपश्यन् नायं कुतश्चन न बभूव कश्चित् अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणो न हन्यते हन्यमाने शरीरे, अर्थात यह चेतन जीव न उत्पन्न होता है, न मरता है, न किसी कारण से उत्पन्न हुआ है, न पहले कभी हुआ था। यह अजन्मा है, नित्य है, शाश्वत है, सनातन है। शरीर के मारे जाने पर भी यह नहीं मरता। इत्यंशम।
मैं बुला रही हूँ काकड़वाड़ी आर्य समाज के पंडित जी को, वे यहाँ इस अंतिम विषय की विवेचना द्वारा हमें आलोकित करें।
रजत जयंती समारोह के अवसर पर मान के योग्य मेरी माताओं, विद्वज्जन, निर्णायकगण, सभासद, सांख्य दर्शन निर्दिष्ट 25 तत्वों में पुरुष तत्व पर चर्चा हो रही है, जिसके दो भेद है, जीवात्मा परमात्मा। मेरी से पूर्व वक्त्री बहन जीवात्मा विषय पर अपने विचार प्रस्तुत कर रही थी। मैं आपके समक्ष पुरुष तत्व के द्वितीय अर्थ परमात्मा विषय पर अपने विचार रखूंगी। परमात्मा पुरुष का दिग्दर्शन वेदों में पुरुष सूक्त के द्वारा किया गया है। पुरुष सूक्त चारों वेदों में है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद के पुरुष सूक्त का प्रथम मंत्र है सहस्त्र शीर्षा पुरुषः सहस्राक्ष सहस्त्रपात स भूमिं सर्वतः स्पृत्वा तिष्ठत् दशांगुलम। वेद में आया हुआ सहस्त्र शब्द बहुत्वचक, बहुत्व का वाचक है। सहस्त्रमिति बहु नाम, अर्थात वह परम पुरुष सहस्त्र बहुत सामर्थ्यों से पूर्ण, सिर की शक्ति वाला, बहुत दृष्टि की शक्ति वाला, बहुत पैरों की शक्ति वाला है। वह चारों ओर से भूमि को स्पर्श व्याप्त करके दशांगुलम पंच सूक्ष्म भूत पंच स्थूल भूत वाले संपूर्ण ब्रह्मांड में अत्यतिष्ठत स्थित है। पुरुष शब्द का अर्थ करते हुए महर्षि दयानंद जी सत्यार्थ प्रकाश में लिखते हैं, जो जगत में पूर्ण हो रहा है इसीलिए उस परमेश्वर का नाम पुरुष है। महर्षि यास्क पुरुष शब्द का अर्थ करते हैं, पुरुष पुरुषादः पुरुष पुरुषयः पुरुष पुर्यतेर्वा पुर्यत्यंतरित्यंतर पुरुषमभिप्रेत्य। अर्थात पुर शरीर में जीवात्मा निवास करता है, अतः पुरुष है। मनुष्यपुर नगर में निवास करता है, अतः पुरुष है। शरीर या गृह में जीवात्मा या मनुष्य शयन करते हैं, इसलिए पुरुष है। परमात्मा संसार रूपी पुर में रहता है, व्याप्त है, अतः परमात्मा पुरुष है। अंतर्यामी परमात्मा इस संपूर्ण विश्व को पूरित करता है, आप्यायित करता है, अतः परमात्मा पुरुष है। महर्षि यास्क ने पुरुष शब्द के तीन निर्वचन करके परमात्मा जीवात्मा की पुरुष संज्ञा बताई है। इस प्रकार सुस्पष्ट है, जैसे जीवात्मा पुरुष है वैसे ही परमात्मा भी पुरुष कहता है। सांख्य दर्शन में परमात्मा पुरुष का स्वरूप अधिष्ठाता, सर्वज्ञ, सर्वकर्ता, सर्वांतर्यामी एवं ईश्वर आदि पदों द्वारा निर्दिष्ट किया गया है। श्वेताश्वतर उपनिषद का कथन है, स विश्वकृत विश्वविदात्मयोनृज्यः कालकारो गुणी सर्वविद्यः प्रधान क्षेत्रज पतिर्गुणेशः संसार मोक्ष स्थिति बंध हेतु। अर्थात वह परम पुरुष संपूर्ण जगत को बनाने वाला है, विश्व भर को जानने वाला सर्व है, स्वयं भू है, जीवों का आधार है, चेतन है, जाता है, काल को बनाने वाला है, सर्वगुण संपन्न है, सब विद्याओं का भंडार व वेत्ता है, सत्व रजस तमस युक्त संसार मोक्ष जगत का पालक एवं बंधक का कारण है, प्रवर्तक है।
बहुत से जन ये कहते व मानते हैं कि ईश्वर है ही नहीं। कुछ का कहना है कपिल ऋषि उक्त सांख्य दर्शन अनीश्वरवादी दर्शन है। दर्शन के अंतः साक्षियां स्पष्ट कहती है सांख्य दर्शन सेश्वरवादी दर्शन है। सूत्र है नैकस नैकस्यानंद चिद्रूपत्वे द्वयोर्भेदात्, अर्थात ईश्वर जीव दोनों के भेद पाए जाने से परमात्मा आनंद स्वरूप चेतन स्वरूप है, जीव चेतन है, आनंद स्वरूप तो ईश्वर है, जीव ईश्वर से आनंद पाता है। इस प्रकार परमात्मा पुरुष सृष्टि का सरकर्ता, पालक, धारक, संहारक है, जीवों के कर्मों का फल देने वाला है, मुक्तात्माओं के मोक्ष स्वरूप का आधार है। सृष्टि मूल कारण प्रकृति से ईश्वर महान है, ज्योति व प्राण रूप है, क्लेश कर्म फल वासना से रहित है। परमात्मा की उपासना ध्यान द्वारा होती है, प्रतीकोपासना नहीं होती। उसका मुख्य नाम ओम है, वही सबका स्मरणीय है। ओम क्रतो स्मर। इतना ही कहकर मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। इत्युंश।